श्रावस्ती फ़्लैश में जिले की खबरें देखें एक साथ फटाफट अंदाज में। सबसे तेज खबर श्रावस्ती चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें। इकौना इलाके के मोहम्मदपुर राजा में पहुंचा तेरह वर्षीय किशोर, नहीं बता पा रहा अपना नाम पता। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के मोहम्मदपुर राजा में कहीं से तेरह वर्षीय किशोर पहुंच गया है, जो अपना नाम पता नहीं बता पा रहा है। ऐसे में ग्रामीण लगातार उससे पूछताछ कर रहे हैं, परंतु वो कुछ भी सही पता या नाम बता पाने की स्थिति में नहीं है। इकौना इलाके के मोहम्मदपुर राजा की ये तस्वीरें हैं, जहां पर तेरह वर्षीय किशोर भटकते हुए पहुंच गया है, जो अपना नाम पता तथा अपने परिजनों के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दे पा रहा है। जमीनी विवाद के चलते भटपुरवा कला निवासी व्यक्ति के साथ की गई मारपीट, पुलिस की तहरीर पर पुलिस ने मेडिकल परीक्षण के लिए भेजा इकौना अस्पताल। नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के भटपुरवा कला का मामला, जहां पर जमीनी विवाद के चलते शख्स पर हमला किया गया, जिससे शख्स गंभीर रूप से घायल हुआ। ऐसे में उसे इकौना के जिला इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया, जहां पर डॉक्टरों ने उसका उपचार कर मेडिकल परीक्षण से पुलिस को अवगत कराया। नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के भटपुरवा कला गा, का गांव का यह पूरा मामला है, जहां पर जमीनी विवाद के चलते शख्स पर गंभीर हमले किए गए। दूध के बकाया पैसे मांगने पर इकौना के बागवान मोहल्ला में शख्स ने युवक की की पिटाई। पीड़ित युवक ने इकौना थाने में पहुंचकर दी तहरीर। थाना क्षेत्र इकौना इलाके के राजापुर निवासी अमित यादव ने बताया कि वो बागवान मोहल्ले में वो दूध दिया करता था। जब उसने दूध का बकाया पैसा मांगा तो विपक्षी ने चप्पलों से उसकी जमकर पिटाई कर दी, जिसके बाद उसने इकौना थाने में पहुंचकर तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की।
कहाँ घर है?
राजा
कहाँ घर है?
राजापुर।
किसने मारा है?
गुल्लू भगवान।
काहे के लिए?
दूध के लिए।
दूध नहीं दियो रहा?
दूध दिहन ना पैसा मांगत हन पैसा निकाल लियो तो पंद्रह बीस दिन से मांगत मांगत तब का आज मारी चप्पल से।
कितना पैसा है?
तीन सौ।
कौन सा कौन मोहल्ले में रहा था?
राजापुर।
वह कौन मोहल्ले में रहा था?
वह भगवान मोहल्ला में।
भिनगा कोतवाली इलाके के गढ़ी निवासी परिजन काफी परेशान, उनका पुत्र यूक्रेन में फंसा। श्रावस्ती जनपद के भिनगा इलाके का मामला, जहां पर राहुल चौधरी पुत्र आद्या प्रसाद चौधरी निवासी गढ़ी कोतवाली भिनगा यूक्रेन में पढ़ाई करने गया हुआ था, वहीं पर फंस गया है। अनहोनी की आशंका से उसके माता पिता भाई बहन काफी परेशान हैं। जब से परमाणु बम से हमले की धमकी मिली है, घर वाले खाना पानी भी नहीं खा पा रहे हैं। हर वक्त मोबाइल और टीवी के सामने टकटकी लगाए बैठे हैं। परिजन प्रधानमंत्री से बच्चों को जल्द से जल्द वापस लाने की गुहार लगा रहे हैं।
जमीनी विवाद के चलते भटपुरवा कला में शख्स पर बोला गया हमला, शिकायत के बाद पुलिस ने मेडिकल परीक्षण के लिए भेजा इकौना अस्पताल। नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के भटपुरवा कला में जमीनी विवाद के चलते एक शख्स पर जानलेवा हमला किया गया, जिससे शख्स गंभीर रूप से घायल हुआ। इस पर उसने पुलिस से शिकायत की, जिस पर पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए मेडिकल परीक्षण के लिए उसे इकौना अस्पताल भेजा, जहां पर डॉक्टरों ने उपचार के साथ साथ मेडिकल परीक्षण कर पुलिस को मेडिकल परीक्षण से अवगत कराया। श्रावस्ती जनपद के भटपुरवा कला गांव का मामला। इकौना इलाके के कटरा पेट्रोल पंप के पास अनियंत्रित होकर पलटा पिकअप, सामान हुआ तितर बितर, चालक को आई मामूली चोट। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के कटरा पेट्रोल पंप के पास का यह पूरा मामला, जहां पर पतंजलि केंद्र का सामान लादकर बलरामपुर की तरफ जा रहा पिकअप अचानक उस वक्त अनियंत्रित हो गया जब सामने से कोई वाहन आ गया, जिसको बचाने के चक्कर में वाहन अनियंत्रित हुआ। ऐसे में सारा सामान उसका तितर बितर हो गया। साथ ही चालक को मामूली रूप से चोटें आई। इकौना बलरामपुर मार्ग के कटरा पेट्रोल पंप के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां पर अचानक पिकअप चालक अपना नियंत्रण खो बैठा और वो सड़क पर ही अनियंत्रित होकर पलट गया, जिससे पिकअप में लदा सारा सामान खाई में पलट गया। इकौना इलाके के कटरा पेट्रोल पंप के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां पर आप तस्वीरों में साफ देख पा रहे हैं कि किस प्रकार से चालक का भारी नुकसान हुआ। ऐसे में चालक को मामूली रूप से चोटें भी आईं। इकौना बलरामपुर मार्ग के कटरा पेट्रोल पंप के पास का मामला। श्यामगढ़ केंद्र पर राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत किशोर स्वास्थ्य एवं वेलनेस दिवस का हुआ आयोजन। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के श्यामगढ़ केंद्र की ये तस्वीरें, जहां पर आज राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत किशोर स्वास्थ्य एवं वेलनेस दिवस का आयोजन किया गया, जिसमें काउंसलर नाजिम खान ने उन्हें समस्त पीयर एजुकेटर को पोषण एवं नशा मादक पदार्थों के दुरुपयोग से होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में जानकारी दी। इस दौरान सीएचओ श्रेया उत्तम, समस्त आशा आंगनबाड़ी संगनी व एजुकेटर आदि लोग मौजूद हैं, जिनकी मौजूदगी में उन्हें विधिवत जानकारी दी गई। एक दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत किशोर किशोरियों को तमाम तरह की जानकारी दी गई। साथ ही उनके खान पान के बारे में भी जानकारी देकर उन्हें प्रशिक्षित किया गया। इकौना इलाके के सेमगड़ा केंद्र की ये तस्वीरें हैं, जहां पर एक दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ।
जिला निर्वाचन अधिकारी की अध्यक्षता में एनआईसी में संपन्न हुआ मतगणना में लगे कर्मियों का प्रथम रैंडमाइजेशन। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा का मामला, जहां पर विधानसभा चुनाव की मतगणना को सही तरीके से संपन्न कराने के लिए जिला निर्वाचन अधिकारी नेहा प्रकाश की अध्यक्षता में मतगणना में लगे कार्मिकों का प्रथम रैंडमाइजेशन कलेक्ट्रेट स्थित एनआईसी में संपन्न हुआ। इस दौरान मुख्य विकास अधिकारी, ज्वाइंट मजिस्ट्रेट, उप जिलाधिकारी, जिला सूचना अधिकारी, जिला सूचना अधिकारी शिवनाथ, मुख्य विकास अधिकारी क्यांसलिपिक एसपी सिंह व एनआईसी इंजीनियर दीप नारायण सहित संबंधित अधिकारीगण मौजूद हैं, जिनकी मौजूदगी में प्रथम रैंडमाइजेशन कार्यक्रम संपन्न किया गया। इकौना के रामलीला मैदान बेचू बाबा मोहल्ले में पहुंचकर पीड़ित परिजन से मिले तहसीलदार, परिजनों को दी सांत्वना। श्रावस्ती जनपद के इकौना इलाके के बेचू बाबा मोहल्ले के रामलीला मैदान में रहने वाले सद्दाम हुसैन यूक्रेन में फंसे हुए हैं। जब खबर चलाई गई तो मीडिया की खबर को संज्ञान में लेते हुए तहसीलदार ने परिजनों से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना दी और नाम पता तथा अन्य आवश्यक जानकारी नोट की। श्रावस्ती जनपद के इकौना कस्बे का यह पूरा मामला है, जहां का निवासी सद्दाम हुसैन यूक्रेन में फंसा हुआ है। जब मीडिया ने इसकी खबर चलाई तो तहसीलदार मौके पर पहुंचे और परिजनों से मुलाकात की। जिला निर्वाचन अधिकारी व पुलिस अधीक्षक ने कलेक्ट्रेट स्थित स्ट्रांग रूम व तथागत हाल का निरीक्षण कर लिया जायजा। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा का मामला, जहां पर जिला निर्वाचन अधिकारी नेहा प्रकाश व पुलिस अधीक्षक अरविंद कुमार मौर्य ने कलेक्ट्रेट स्थित स्ट्रांग रूम का जायजा लिया और यहां पर लगे हुए सुरक्षा बलों तथा सीसीटीवी कैमरे की स्थिति को भी चेक किया। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा की ये तस्वीरें हैं, जहां पर पहुंचकर जिला निर्वाचन अधिकारी व पुलिस अधीक्षक ने स्ट्रांग रूम का जायजा लेने के साथ साथ तथागत हाल का भी निरीक्षण किया। आपको बता दें, 10 मार्च को यहां पर मतगणना होनी है, साथ ही स्ट्रांग रूम की व्यवस्था का भी निरीक्षण किया गया। श्रावस्ती जनपद के जिला मुख्यालय भिनगा का मामला, जहां पर जिला अधिकारी व पुलिस अधीक्षक ने निरीक्षण किया।